घमंडी आम की कहानी एक जंगल में एक आम के पेड़ पर बड़ा सा एक जादू याम था वहे बड़ा ही सुन्दर था वहे बोल भी सकता था और सोच भी सकता था आम इतना सुन्दर था कि आते जाते लोग गो उसको देख कर उसकी तारीफे किया करते अरे वाह इतना सुन्दर आम काश मैं इसे खा पाता लेकिन यह तो बहुत ही उचा है रोज कोई ना कोई आता और आम के लिए यही कहता रोज यह सुनते सुनते आम को अपनी सुन्दरता पर गमंड हो गया वह सोचने लगा मैं इतना सुन्दर हूँ मैं किसी का बोजन क्यों बनू मैं मेरे अंदर का मीठा रस किसी को क्यों पिलाओ लेकिन मैं यहाँ पेड़ पे लटका रहता हूँ मुझे अपनी सुन्दरता को सभी को दिखाना चाहिए चलो कहीं घूम के आते हूँ ऐसा सोचकर आम पेड़ से नीचे आ गया और घूमने लगा गूमते गूमते आम को रास्ते में एक चिडिया मिली से चिडिया ने कहा अरे रुको रुको आम मैं तुमें खाना चाहती हूँ तुम बहुत ही रसीले हो और बहुत ही सुन्दर भी तुम मुझे नहीं कह सकती मैं एक जादूई आम हूँ और मैं अपना रस तुमें क्यों देऊं मैं अपना रस अपने पास ही रखूँगा यह कहकर आम वहां से भगा भागते भागते आम को आगे चीती मिली चीती में कहा अरे वाह ये आम तो बड़ा ही मीठा और रस बड़ा है मैं इसे खाना चाथी हूँ तुम मुझे नहीं कह सकती मैं एक जादोई आम हूँ और मैं आपना रस तुम्हें क्यों देऊ यह कहकर आम वहाँ से भागा और चीती उसको देखती रह गई भागते भागते आगे आम को एक आदमी मिला अरे रुको रुको कहा भागे जा रहे हो मुझे बहुत भूख लगी है मेरी भूख मिटा दो चल हट मैं एक जादू याम हूँ और किसी की भूख मिटाना मिटाना नहीं है मेरा काम मैं मेरा रस तुम्हें क्यों देऊ यह मेरा है यह कहकर आम आगे चला गया थोड़ी दूर में वहे ठक गया और जाडियों में छुपकर आराम करने लगा कुछ दिन बीत गए अब आम सड़ने लगा उसमें कीडे भी लग गए थे अब आम सोचने लगा इससे तो अच्छा होता कि कास में किसी की भूख मिटा देता मैं किसी के काम तो आता ऐसी सुन्दरता का क्या फायदा और वहें जोड जोड से रोने लगा और कुछ दिनों बाद वहीं सड़कर मर गया तो बच्चों हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिद्धी है कि हमें अपने गुर्ण पर घमर नहीं करना चाहिए और सब की साहिता करनी चाहिए और सब की साहिए लगता है यह बहुरा नदी में डूब रहा है मुझे इसकी साइदा करनी चाहिए क्या करूं क्या करूं क्या करूं पत्ता आइडिया दन्यवाद में आज तुमने मेरी जान बचाई है यदि आज तुम नहीं होते तो मैं नदी में डूब जाता तुमारा यह असान मैं नहीं भूलूगा और यह दिन तुमारी साइदा जरूर करूगा सहाइदा वह भी तुम ठीक है ठीक है खैर छोड़ो एक दिन जंगल में शिकारी आया और शिकारी ने चडियां को पेड़ पर देख लिया अरे वाह इतनी सुन्दर चडिया इसको तो मैं अपना भोजन जरूर बनाऊंगा अभी निशाना लगाता हूँ लगता है यह शिकारी चडिया का शिकार करने वाला है मुझे इसे रोखना होगा वैसे भी चडिया ने एक दिन मेरी चान बचाई थी भावरे ने शिकारी को परिशान कर दिया जिससे शिकारी का निशाना चूब गया और चिल्या उड़ गया मुझे माफ कर दो मित्र यदि आज तुम नहीं होते तो यह शिकारी मेरी जान ले लेता उस दिन मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था इसके लिए भी मैं तुमसे माफी मागता हूं मित्र नहीं नहीं कोई बार नी रहने दो मित्र उस दिन तुमने मेरी जान बचाई थी और आज मैंने तुम्हारी हिसाब बराबर और हाँ कभी किसी को छोटा और कमजोर नहीं समझेना चाहिए यह कहकर बहुरा वहाँ से चला गया एक जंगल में हाथी और चीटियों का जुन्द रहता था चीटियां बड़ी ही मैंती थी वह सारे दिन काम में लगी रहती वही हाथी बड़ा ही सरारती था वह सारे दिन सेतानिया करता रहता जंगल के सभी जानवर हाथी से परेसान थी वह चीटियों को कुचल देता और उन्हें परेसान करता और उनके घर तोड़ देता एक दिन जब चीटियां अपने जुन में जा रही थी तभी उनका सामना हाती से हो गया अरे हो हाती वा चल है रास्ता चड़ कहे रास्ते मां तम्बू का माफे खड़ा है हमका जाने थे बहुत काम है हमारे गव क्या वे पिद्दी सी चीटी ज्यादा उचलो मत यह हमारे पैर का साइस दिखा है न यही मसल की रख देंगे तेरे को हाती है हमारा नाम हाती तुम्हारे को प्यार से समझाई रही है तुम तो सिर्पे ही चड़े जा रहे हो ज्यादा गमण नहीं करने का वरना तुम्हारा गमण हवा में उड़ाई देंगे जा जा अपना काम कर नहीं तो जान से हाथ दो बैठेगी अब चल निकल यहाँ से अब चीटी अपने जुन्ड के साथ निकल ली वै हाती भी जंगल में निकल लिया अगले दिन चीटीों ने हाती को सबक सिकाने के लिए एक मिटिंग रखी बताओ चीटीों क्या कोई सुझाव है इस हाती से छुटकारा पाने का सब भी एक दूसरे की और देखने लगे उन्हीं चीटीों में से एक टूनी नाम की समझदार चीटी थी उसने कहा देखो भाई हम बहुत छोटे हैं और हम हाती से आमने सामने की लड़ाई तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते इसलिए हमें हाती से लड़ने के लिए अपने दिमाग का इस्तिमाल करना पड़ेगा दिमाग का और इस हाती से nijat पाने की एक टर्कीब है मेरे पास बोलो टूनी क्या कहना चाती हो तुम और कौन सी तर्कीब है तुमारे पास मारानी साहिबान यदि हम हाती की सून में किसी तरह से भी गुश जाएं तो हाती की सून में उसे काट कर उसको नानी याद दिला सकते हैं और वैसे भी हम बहुत छोटे हैं हमें हाती की सून में गुष्णे में कोई परिशानी भी नहीं होगी अरे वाट टूली चिटी तुमने तो कमाल कर दिया हम तुमसे बहुत खुश हुए और इस काम को करने के जिम्मेदारे भी हम तुम्हें देते हैं जो आग गया मारानी जी मारानी की जै हो अब अगले दिन जब हाती सो रहा था तो दीरे सीटूनी चिटी उसकी सौन में गुष्ण गई और जोर जोर से काटने लगी चिटी के काटने से हाती पागल हो गया और इधर उदर भागने लगा क्यों रहे हाती आया मजा बड़ा घमन था ना अपने विशाल शरीर पर अब काहे पगला रही हो माफ कर दो चिटी जी माफ कर दो मुझे बहुत दर्द हो रहा है माफ कर दे वो भी तोरे को थमने मारे साथ जो किया उसके ले तो तोरे को माफ केसे दे दे थमने ना जाने कितने घर तोड़े मारे तोरे को तो इससे भी बड़ी सजा ओनी जाई नहीं नहीं चिटी बेहन मुझे अपनी गल्ती का आईसास हो गया मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, प्लीज मुझे माफ कर दो अब हाती चीटी से माफी मांगने लगा और वैं बहुत गिड़ गिड़ा रहा था कुछ देर बाद चीटी को दया आ गई और चीटी हाती की सून से भार आ गई आइंदा हमें परिशान मत करना वरना इससे भी बुरा हो सकता है नहीं नहीं चीटी बहन, आइंदा मैं आपको परिशान नहीं करूँगा मुझे अपनी गल्टी का एसास हो गया है और इस तरह से चीटी ने हाती को सबक शिकाया देखो बच्चो चीटी ने कैसे अपनी सूजबूजवे बुद्धी से हाती का सामना किया